बाद बहुत बदलाव आया है।
हम्म।
सब अपना फिजिकल दिया जिसमें मैं दो सेकंड से फेल हो गया था।
दो सेकंड।
बट जो बच्चे क्यूज वगैरह करते थे ना उनके साथ बैठा करता था और कुछ पब्लिकेशंस की बुक्स वगैरह आती थी जिसका प्रैक्टिस सेट मैं किया करता था। और लुसेंट का लुसेंट को लेकर क्राउन को लेकर किरण पब्लिकेशन के प्रीवियस ईयर को लेकर।
यार आप Exam Tour देख रहे हैं, आप देखिएगा किस तरीका का जगह है, क्या व्यवस्था है, और इसमें दो विद्यार्थी, दो भाई एक साथ रह के पढ़ाई करते हैं, का दरोगा में फाइनल होता है, लेकिन एक भाई कुछ अंकों से छट जाते हैं। बड़े भाई का उनका इस बार फाइनल सिलेक्शन हो गया है। संजोग की बात यह है कि ये दोनों भाई कहीं कोचिंग क्लास कुछ भी नहीं करते हैं, केवल Self Study करते हैं। तो Self Study के बारे में आपको जानकारी देंगे। ये देख सकते हैं, थोड़ा सा इधर भी दिखाइएगा किस तरीका से व्यवस्था है। फिर भी ये लोग ये सब दिखा दीजिए कैसा व्यवस्था है। फिर भी ये स्टूडेंट का लाइफ में हूं कितना स्ट्रगल आप लोग करते हैं, कैसे रहते हैं, और तब जाके एक बार सिलेक्शन होता है। थोड़ा सा रूम दिखाइए इनके, और किस कैसे रह के इसी रूम में दोनों भाई रह के तैयारी करते हैं, क्या करते हैं ये खुद बताएंगे। इनके अभी छोटे भाई नहीं है, वो एक आध अंक से छट गए, उनका फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ, अफसोस की बात है। लेकिन बड़े भाई यानी दोनों सगे भाई हैं, एक भाई का सिलेक्शन हो गया। और सबसे बड़ी बात यह है कि केवल और केवल Self Study करके। आपका स्वागत है Exam Tour में।
जी नमस्कार।
कैसा लग रहा है जब रिजल्ट आया, चूंकि आप दो तीन बार छट चुके हैं, वह दर्द झेल चुके हैं, जब रिजल्ट आया तो कैसा लगा उस समय?
रिजल्ट आने के बाद बहुत बदलाव आया है।
हम्म।
सभी लोग जो पहले फेल होने के कारण लगता था कि ये लाइफ में कुछ नहीं कर पाएगा, उनका बार बार कॉल आना, उनको ज़बरदस्ती का अपना सगी संबंधी बताना, हमारे माँ बाप को जबरदस्त माँ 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 बाप के साथ ज़्यादा जुड़ाव रखना, अब हमको अपना बताना।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जब फेल हुए थे तो कोई अपना नहीं आता, कोई मेरा अपना
कोई नहीं बताता था कि मेरा अपना भतीजा है या भाई है या कुछ भी है, हम्म।
कुछ भी नहीं। लेकिन जब आज पास होने के बाद सब अपने अलग अलग प्लेटफॉर्म पे अपने आप को मेरे सगे संबंधी बता रहे हैं। कई सारे लोग घर पे आ रहे हैं, माहौल हमारे माँ बाप के पास जा रहे हैं, बट हम तो यहाँ अकेले रहते हैं। तो जो पहले जो हमारे पास आते थे वो लोग तो आए ही, लेकिन बहुत एक्स्ट्रा भी लोग आ रहे हैं।
हम्म। एक्स्ट्रा भी लोग आ रहे हैं, वैसा रिलेशन भी आ रहा होगा जो दस साल पहले छूट गया होगा, जो वो भी आ रहे हैं।
छूट गया था वो भी आ रहे हैं।
एक दुख आप लोगों को लगा होगा क्योंकि आपका छोटा भाई भी इसमें छट गया थोड़ा सा के कारण, दुख लगा कि नहीं?
दुख लगा, लेकिन हमारे दुख के दुख को देख करके वो थोड़ा समझा कि भैया इतना लंबा समय खेला है, इतने लंबे समय के बाद मिला है, तो हमारा ये स्ट्रगल कुछ नहीं है, हम भी आगे लड़ सकते हैं।
हम्म। हम्म। लड़ सकते अभी वो तैयारीरत हैं, आपका सिलेक्शन हुआ, वो अब तैयारी कर रहे हैं।
जी।
नाम क्या हुआ आपका, थोड़ा आप बताइए, मैं तो जानता हूं, दर्शक
मेरा नाम अविनाश कुमार यादव हुआ।
हम्म। मैट्रिक कब आप किए थे?
मैट्रिक मेरा 2011 में कंप्लीट हुआ था।
कितना परसेंट आया था?
उस समय 76.8 परसेंट था, तीन सौ चौरासी नंबर था, पाँच।
इंटर कब किए बंदे?
इंटर तेरह में किया था मैं।
तेरह में।
जी।
उसमें कितना परसेंटेज?
उसमें याद नहीं है, बट वो फर्स्ट डिवीजन का ही मार्क्स था।
ग्रेजुएशन आप किस सब्जेक्ट से किए?
ग्रेजुएशन मेरा इकोनॉमिक्स रहा, एक साल का उसमें पोस्टपोन्ड हो गया था कुछ सब्जेक्ट के कारण, तो चार साल मेरा लग गया था।
हम्म। चार साल लगे। बिहार में अनुमान चार साल लग ही जाता।
लग ही जाता है।
थोड़ा सा किसमें आप छटे, इससे पहले कौन कौन दरोगा का एग्जाम दिए, कहाँ कहाँ दिए, कहाँ छट गए, क्या प्रीलिम्स में कभी छटे या Mains में छटे या फाइनल दौड़ में कब कब छटे आप?
हम प्रीलिम्स में कभी नहीं छटे, किसी कभी नहीं छटे।
प्रीलिम्स में कभी नहीं? हाँ।
के चौबीस सौ छियालीस का मैंने प्रीलिम्स दिया था, उसमें मैंने मेरा पीटी हुआ, Mains हुआ, बट फिजिकल के वक्त कुछ फिजिकल चेंजेस कर दिया गया था, जैसे कि हाई जंप में टेक्निकल चेंज किया गया था।
हाँ। हम्म। हम्म।
उस वक्त मैंने प्रैक्टिस किया तो मेरे नी में काफ़ी ज़्यादा दर्द आया, तो मुझे लगा, मैं डॉक्टर से सजेशन किया तो डॉक्टर ने मुझे मेडिकल रेस्ट लिखा, जिस आधार पे मैंने जमा किया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोग का बिना मेडिकल वालों का लिए रिजल्ट जारी कर दिया गया। तो उस, उस समय जब बाद में मेरा नम नो सर, हाँ, तो उस उस समय मेरा नंबर जो बाद में दिखा है, उस नंबर को देख हम काफ़ी रोए थे, कितना होने के बावजूद भी हम फेल हो गए बिना।
कोरोना वाला, उससे पहले वाला, हाँ। हम्म। हम्म। कितना नंबर था
उस समय मेरा एक सौ बासठ पॉइंट आठ नंबर था उस समय था।
उस समय? दूसरा बार जब आप एग्जाम दिए तो?
बाईस सौ तेरह में जब हम इन किए थे तो उस वक्त का तो नंबर पता नहीं है, बट उसमें मेरा पीटी Mains और सब कुछ क्लियर हुआ, बट आयोग के द्वारा इतना कम समय दिया गया था ना कि मेरे दोनों दोनों घुटने कुछ अजीब हो गए थे, मैं चल भी नहीं पाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर भी दस पंद्रह दिन का रेस्ट लेकर मैंने बीएस कॉलेज में अपना फिजिकल दिया, जिसमें मैं दो सेकंड से फेल हो गया था।
हम्म। दो सेकंड। इस बार आपका फाइनल सिलेक्शन हो गया, क्योंकि दो बार आप तो असफल रहे, तीसरा प्रयास में आपका सिलेक्शन हुआ। Self Study करते थे या कहीं क्लास वगैरह करते थे या कैसे तैयारी?
जैसे मेरा जैसा माहौल है ना, इसमें क्लासेस काफी दूर दूर तक है, तो क्लासेस तो कभी नहीं कर पाया किसी के पास जाकर, बट जो बच्चे क्यूज वगैरह करते थे ना, उनके साथ बैठा करता था और कुछ पब्लिकेशंस की बुक्स वगैरह आती थी जिसका प्रैक्टिस सेट मैं किया करता था।
हम्म। हम्म।
और लुसेंट का, लुसेंट को लेकर, क्राउन को लेकर, किरण पब्लिकेशन के प्रीवियस ईयर को लेकर, इन सभी को लेते हुए मैं आगे बढ़ता गया, सारा स्कोर मेरा होता चला गया।
नोट्स बनाए थे, चूंकि आप Self Study किए हैं, Self Study वाले बहुत ये सब थोड़ा सा दिखा दीजिए, एडमिट कार्ड भी इधर केवल दिखा देना है,
ये ये मेरा चौबीस सौ छियालीस का है प्रीलिम में, ये, ये फिजिकल का था जी हाँ, ये बाईस सौ तेरह का है
ऊपर रखिए। हाँ, ये चौबीस सौ छियालीस वाला है, हाँ, बाईस सौ तेरह का है, उसमें भी इनका सिलेक्शन हुआ था।
जी, और ये फाइनल का है।
ये फाइनल का है, देख सकते हैं।
और उस समय जो चौबीस सौ छियालीस के समय मेडिकल लगाए थे, उसमें बाकायदे bed rest for the two days लिखा गया था, नहीं नहीं बुलाया गया।
हाँ, फिर भी इनको नहीं बुलाया गया। अब थोड़ा सा नोट्स हमको दिखाइए, क्योंकि बच्चे नोट्स जानना चाहते हैं, नोट्स कैसे बनाएं। फिर दो बताया जा रहा है कि दो हज़ार भर्ती है, नोट्स कैसे आप बनाते हैं?
नोट्स कंपेयर करके कुछ सब्जेक्ट को, जैसे कि नोट्स में आपको सबसे इंपॉर्टेंट होता है रिवीजन। अगर आप किसी किताब को पहली बार पढ़ते हैं तो पैंतालीस दिन लगेगा, उसी किताब को दूसरी बार पढ़ेंगे तो तीस दिन लगेगा, उसी किताब को अगर तीसरी बार पढ़ते हैं तो आपको पंद्रह दिन लगेगा।
हम्म। हम्म। पंद्रह दिन, ये नियम फिक्स है,
ये नियम फिक्स होता है। अगर एक किताब को तीसरी बार पढ़ते हैं तो कम से कम समय में, यानी किसी एक किताब को आगे लेकर पढ़ते रहा जाए तो आप उस किताब पे पकड़ बना करके आगे तक खेल सकते हैं उसमें।
हम्म। खेल सकते।
जी।
तो नोट्स थोड़ा सा दिखा दीजिए, क्या क्या नोट्स बनाने में ध्यान दिया?
नोट्स बनाने में मोस्ट इंपॉर्टेंट रहा कि प्रीवियस ईयर का कौन से क्वेश्चन पे आयोग द्वारा फोर्स डाला जा रहा है, कौन से क्वेश्चन में क्वेश्चन में जाए, ये सारे नोट्स हैं जो स्टार्टिंग में बढ़ाए जाते थे।
हम्म।
कुछ आ, जैसे पूछा जाता है युद्धाभ्यास वगैरह, कुछ इतिहास की बातें, सिकंदर विटामिन वगैरह की बातें, इसमें सीनियर का काफी काफी महत्व, सब कुछ एक एक करके, रेलवे जोन्स वगैरह देखा जाए, आर्टिकल, सब सब्जेक्ट को अलग अलग करके नहीं, मतलब जो जहां से पढ़ना स्टार्ट किए उसी जगह से।
हम्म। मतलब सब कुछ इसमें आप डाल दिए हैं। हाँ। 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 जब मन न लगे तो इस किताब में पढ़िए, आधा अच्छा अच्छा चीज, कभी साइंस मिलेगा, कभी बायो मिलेगा, कभी ज्योग्राफी, कभी पॉलिटिक्स टाइप।
लेकिन एक बार इसको जरूर पढ़ते थे एग्जाम खत्म होने के पहले, किसी किताब को पढ़े या ना पढ़े, अपने नोट्स को हम जरूर खत्म करते थे।
हम्म। आप टेस्ट कैसे मारते थे? जो आप टेस्ट किस प्रकाशन के बुक से मारते थे?
प्रीवियस ईयर को मैं ज्यादा रिकमेंड करता, जितना भी मैंने टेस्ट मारा किरण पब्लिकेशन का मैंने प्रीवियस ईयर मारा है।
हम्म।
इसके साथ साथ कई सारे चैनल जैसे कि एग्जाम जॉली हो गया, एग्जाम पोर्टल हो गया, उन सभी के through free of test organise करवाया जाता था, जिसमें कोई भी बच्चे जुड़ के टेस्ट मार, मार, मार सकते थे।
टेस्ट जो मारते थे बुक से, क्या कर, कैसे उसमें जैसे आप टेस्ट मार लिए, दस गलत हुआ, उसके बाद क्या करते थे? थोड़ा सा दिखाकर बच्चों को बता दें।
अगर उसमें गलत होता था तो सबसे पहली बात होती थी कि आप गलती कहाँ कर रहे हैं।
हम्म।
जैसे कि आप इस सब, इन सब टॉपिक को किसी बुक्स में अगर देखा जाए,
हम्म। हम्म, दिखाइए।
अभी तो हम BPSC Mains की प्रैक्टिस में थोड़ा लगे हुए हैं।
हम्म।
जैसे
कितना बार Mains दिए हैं आप BPSC का बार?
BPSC Mains का हम तीन बार दिए हैं।
तीन बार दिए।
हाँ, बाईस सौ तेरह में जब हम फिजिकल फेल हो गए थे ना, तो लगा कि क्या करें क्या। उस उस समय 67 का प्रीलिम्स हुआ था, उसमें मेरा पीटी हुआ तो मैंने उसका Mains दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
68 का मैंने पीटी दिया, उसमें हुआ तो थोड़ा अच्छा Mains मैंने लिखा था।
हम्म।
फिर 69 में इस बार एफएओ में लिखा हूँ, लिखा है
हम्म। इस बार लिखे हैं, थोड़ा प्रीवियस बुक वाला जो बता रहे थे उसको दिखा दें।
जी हाँ। इसमें चारों ऑप्शन पे खेलना होता है। जैसे किसी क्वेश्चन पे आ गया तो आपको चारों ऑप्शन पे देखना होता था कि कौन से, जैसे कोई क्वेश्चन आया, जैसे केंद्रक का भाग, कोई क्वेश्चन में गलत हो गया तो उसके चारों ऑप्शन के बारे में डिटेल लेना पड़ता था।
हम्म। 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 हम्म।
इसके बारे में जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हुआ करता था। और कुछ बातें होती थी कि जैसे कोई टॉपिक मेरा गलत हो गया, कोई कोई भी टॉपिक मेरा गलत हो गया, जैसे सेट वन में, सेट वन का कोई गलत गलत हुआ, सरजामी प्रथा मराठा, ऐसे लिख करके आगे आगे बढ़ा करता था।
दिखाइए। हम्म। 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 हम्म।
कुछ कुछ टॉपिक है जैसे जो भी दरोगा आयोग पूछता है उसके पैटर्न पे मेरा एक पर्सनल नोट्स हुआ करता था कि जैसे क्या देखे, कौन सा किधर से पूछा गया, किधर से गया, सारे ऑप्शंस पे मैं खेला करता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
सारे ऑप्शन को एक बार रट, हाँ ये मेरा खुद का नोट्स है, किसी का नहीं है।
ये आपका नोट्स है। हम्म। हम्म।
जो जहां प्रीवियस ईयर जैसे कोई भी क्वेश्चन बैंक के थ्रू जो क्वेश्चन गलत हुआ उसी को लेकर बढ़ा, बढ़ा करता था।
हम्म। हम्म। और इधर कुछ हो विद्यार्थी को उपयोगी करंट वगैरह सब कुछ थोड़ा सा बताइए।
इसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है चार किताबों को मैं, पांच किताबों को मैं लेकर चला हूँ।
हम्म।
एक एसपीडी का करंट जो आपको सुबह सुबह कम से कम नाश्ता के साथ आपको लेना पड़ेगा, नाश्ता के साथ करंट अफेयर आपको लेना पड़ेगा, वरना उसी करंट अफेयर का आप दिन भर में दो तीन बार चलेगा तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा।
हम्म। हम्म। नाश्ता के साथ लेना है। हम्म। और तीन बुक।
और सेकंड होता है लुसेंट।
हम्म।
लुसेंट को तो आपको पढ़ना ही है, लुसेंट को रिवीजन फॉर्म में रखना ही है। सेकंड आता है लुसेंट ऑब्जेक्टिव और थर्ड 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 आता है हमारे पास क्राउन, क्योंकि लुसेंट सबसे बड़ी बात होती है कि सत्यापित करना, कौन लुसेंट सच बोल रहा है कि गलत बोल रहा है, आपको क्राउन बता देता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दिमाग में बैठ जाता है कि एग्जाम में निकलने के बाद कंफ्यूज नहीं होते हैं कि मैं गलत मारा हूँ।
हम्म।
मुझे लगता है इसमें ही पढ़े, इसमें ही पढ़े, दोनों हम पक्का सही मार के आए हैं।
हम्म।
और फिर एक, एक होता है प्रीवियस ईयर, जो आप किरण का या किसी पब्लिकेशन का उठा सकते हैं, लेकिन प्रीवियस ईयर मारना कंपलसरी है।
हम्म। कंपल्सरी।
हाँ, हम किरण का
आप किसका मारे थे? जैसे हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ये सारे प्रश्न अधिक रहते हैं। साइंस के भी प्रश्न का वरीयता अब देखा जा रहा है, बहुत सारा सुधार हो रहा है। साइंस में आए दिन कुछ ना कुछ खोज हो रहा है, नया नया प्रश्न जुड़ रहे हैं। अब दरोगा का लग रहा है कि एनसीईआरटी पढ़ना पड़ेगा। आप भी एनसीईआरटी पढ़े थे?
नहीं, हम एनसीईआरटी नहीं पढ़े थे।
एनसीईआरटी नहीं पढ़े। थोड़ा सा इनका बुक, बुक लिस्ट वगैरह दिखा दीजिए।
एनसीईआरटी नहीं,
देखिए ये इनका टेबल है और इनसे चर्चा करेंगे। बहुत अच्छा लग रहा है चूंकि Self Study करके ये सब कुछ किए हैं, तो ये वीडियो आपको लोगों के लिए महत्वपूर्ण होगा। इनका ये अभी हम लोग आए थे तो भी ये पढ़ ही रहे थे। ये कई सारा देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिएगा तो कई सारा अभी सीजीएल की तैयारी में भी आप लगे हुए हैं, शायद सीजीएल वाला भी एग्जाम दे रहे हैं। ये यहाँ पर भी आपका सब कुछ है। क्या कर रहे थे ये मैथमेटिक्स?
मैथमेटिक्स थोड़ा थोड़ा बना है, क्योंकि दरोगा में मैथमेटिक्स नहीं होता है।
हाँ।
दरोगा कैंडिडेट्स मैथ्स में ज्यादा एक्सपर्ट नहीं होते हैं, जिसका खामियाजा होता है कि अलग एग्जाम जैसे बिहार सीजीएल वगैरह में, बिहार सीजीएल में मेरा Mains नहीं हो पाया था, तो थोड़ा मैथ्स को देख करके आगे एएसओ का पोस्ट वगैरह मिल जाए उसको, उसको लेकर।
हम्म। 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 सीजीएल की तैयारी में है, Mains, BPSC Mains भी लिख रहे हैं।
जी हाँ, लिखे हैं।
Mains में कहाँ छट जा रहा है?
Mains में 67 में जैसे एक चेंजेस किया गया था।
हम्म।
हाँ, हमारे ज्योग्राफी ऑप्शनल में मैं फेल हो गया था।
हम्म।
उसके फर्स्ट क्वेश्चन में शॉर्ट आंसर आंसर क्वेश्चन काफी दे दिया गया था।
हम्म।
पहली बार कोई एक्सपीरियंस नहीं था शॉर्ट आंसर आंसर क्वेश्चन का। मैं शॉर्ट आंसर को भी लॉन्ग लेकर चला, जिसका खामियाजा मिला कि कई सारे क्वेश्चन छूट गए और उसमें मैं फेल हो गया था।
हम्म। हम्म। जिसे आप Mains भी लिखे, इंटरव्यू तक अभी नहीं पहुंचे हैं, नहीं पहुंचे हैं।
नहीं,
नोट्स बनाए, ये भी मुझे दिखा दिए। क्या कुछ टाइम टेबल आप दोनों भाई का था क्या?
हाँ, टाइम टेबल तो रहता है।
कैसे टाइम टेबल बनाए थे, थोड़ा वो भी बता दीजिए।
मॉर्निंग में जैसे आपको बताएं नाश्ता के साथ करंट अफेयर लेना, करंट अफेयर लेना है।
हम्म। नाश्ता के साथ करंट और आगे। हम्म।
उसके बाद लुसेंट या किसी टॉपिक के सारे सब्जेक्ट को, यानी कि मिनिमम नाइन, नाइन सब्जेक्ट को आप डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए नाइन के 45 मिनट पर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग।
हम्म। हम्म।
जितना टॉपिक आप फोर्टी, 45 मिनट में पढ़ सके, जैसे हिस्ट्री को 45 मिनट पढ़ लिए, थोड़ा ब्रेक लेकर फिर आए उसके अगले अगले चैप्टर, ऐसे करते हुए विविध तक खत्म कीजिए।
हम्म। खत्म कर दिया।
हाँ,
साइंस के लिए क्या आपका रणनीति था?
साइंस के लिए रणनीति स्टैंडर्ड 9 और 10 का एक भारतीय भवन पब्लिकेशन की बुक आती है, जो हर बच्चे नाइन टेंथ का पढ़ते हैं, उसको मैं रिकमेंड करता था।
हम्म। हम्म।
वो कैसे है, ये देखिए स्टैंडर्ड 9 का है, इसके हर पुराना वाला है, इसके हर नोट्स को हाईलाइटेड करते हुए स्थलोदक वगैरह को पढ़ते हुए मैं, मैं पढ़ा हूँ।
हम्म। हम्म। पुराना वाला है। हम्म। हम्म। हम्म।
इसके हर पोर्शन को मैं पढ़ा हूँ, क्योंकि 5 चैप्टर होता है स्टार्टिंग में, 5 चैप्टर को 5 से 6 दिन लगेगा, खत्म हो जाएगा।
हम्म। हम्म। थोड़ा लुसेंट को दिखाइए कैसे आप पढ़े हैं। लुसेंट भी आपके पास।
मेरा मेरा लुसेंट मेरा लुसेंट था सर।
हाँ, आप अपना लुसेंट, हाँ लुसेंट लाइए।
जी यस सर।
ये आप दोनों भाई एक साथ पढ़ते थे या अलग अलग पढ़ते थे? थोड़ा इस पर बताइए।
वो जूनियर था, बाकायदे वो थोड़ा मेरे से शर्माता है या तो कह सकते हैं कि मेरे साथ बैठने में कंफर्ट फील नहीं करता था और कहीं ना कहीं उससे उसे लगता था भैया ऑलरेडी फ्रस्ट्रेट रहता है, उससे पूछेंगे तो अ, कुछ बोल सकता है।
हाँ। हम्म।
ये मेरा लुसेंट रहा सर।
सब्जेक्टिव लुसेंट है, थोड़ा दिखाइए।
जी हाँ, इससे ये मेरा सब्जेक्टिव लुसेंट रहा।
हम्म।
इसके छोटे छोटे लगभग हर पोर्शन को जो मैं जो पढ़ा हूँ ना, मेरा ब-, ब-, बना करके ही पढ़े हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यस सर, यही रहा इसका।
अपने भाई को गाइड किए कि नहीं? क्योंकि आपका सगा भाई है, छोटा भाई है, उसको गाइड किए?
था, मैंने गाइड किया था, बट आप एक समझ सकते हैं कि घर का मुर्गी दाल बराबर, सबको सबके माइंड में माइंडसेट में होता है कि इसका हो नहीं रहा है तो क्या हमको सजेशन देगा।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ। ये एक चलता है,
ये माइंड में जहाँ बैठ जाता है तो वो सुनना नहीं चाहता था। कईयों जो सक्सेस होते हैं उनको सुनना चाहते हैं। जो लोग भी फेल किए मेरे नजर में जितने भी बच्चे फिजिकल के लिए बुलाए गए थे वो सब सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं, सब सिलेक्टेड।
सब सिलेक्टेड कैंडिडेट, सीट ही कम है, क्या करिए।
हाँ, सात हजार समथिंग सीट बच्चे क्वालिफाई किए थे, साठ आठ हजार के करीब, वो सब अपने अपने स्तर पे क्वालिफाई हैं।
हम्म।
वो लोग जो फिजिकल
अपने स्तर में क्रीम है तभी तो क्वालिफाई किए।
तभी तो क्वालिफाई।
छह साढ़े छह लाख आवेदन हुआ, उसमें से क्रीम छे तब ना आए।
यस सर। और
करेंट को लेकर तो आप सुझाव कर दिए, साइंस भी बता दिए कि आप वहां एनसीईआरटी पढ़े, सब कुछ दिखा दिए।
जी हाँ,
आर्ट्स पेपर को कैसे मजबूत करेंगे?
आर्ट्स पेपर को मजबूत करने के लिए लुसेंट को देखते हुए उसके छोटे छोटे इवेंट्स को, प्रीवियस ईयर को देखिए कि कौन से टॉपिक, जैसे अकबर, अगर पूरे मुगल एम्परर को पढ़ते हैं तो आप शायद मिसगाइड हो सकते हैं, लेकिन उसके अकबर पोर्शन से हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है।
हम्म, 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 हम्म,
तो अकबर ने कब क्या किया, कैसे किया, क्या किया, आप लुसेंट हो या किसी बुक से यूट्यूब में जो देखिए, यूट्यूब पे कई सारे टीचर्स जो फ्री में आपको अच्छे क्वालिटी, क्वालिटी के दे सकते हैं, उनके थ्रू आप उनके हम जाने, उसका एक पर्सनल नोट्स रहा अकबर ने कब क्या किया, सारे युद्धाभ्यास वगैरह करते हुए एंशिएंट हिस्ट्री वगैरह, मॉडर्न हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री आपको एकदम जुबान पे डेट बाय डेट याद रहना चाहिए।
हम्म, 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 याद रहना चाहिए।
हाँ, कि अठारह सौ सत्तावन के बाद अठारह सौ उनसठ में क्या हुआ, साठ में क्या हुआ, ये सब चीजों को डिलाइन करते हुए आपको आगे आगे बढ़ना पड़ेगा।
हम्म, हम्म।
उन्नीस सौ
इस बार प्रीलिम्स में आपका कितना स्कोर था? कुछ आइडिया आकर मिलाया होइएगा।
प्रीलिम्स में मेरा 75 प्लस आ रहा था।
आ रहा था।
हाँ, Mains में मेरा काट छाट के 87 आ रहा है।
Mains में बंधु इक्कीस से बना रहा, ओबीसी कैटेगरी से आप हैं, बीसी।
हाँ, कई बार वो भी, हाँ, बीसी कैटेगरी यादव से आता हूँ। तो इस पर्पज से मैं सर से बात भी करता था कि कब सर मेरा होगा या नहीं होगा, तो कभी ये कहते थे कि आप स्क्रीनशॉट रख लीजिए, आपका पक्का हो जाएगा।
हम्म, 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 हम्म।
तो हम
जो बच्चे सेट प्रैक्टिस करते हैं अंक नहीं बढ़ता है। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो सेट लगा रहे हैं, आज भी उतना ही स्कोर आ रहा है, कल भी लगाए उतना ही स्कोर आया, परसों लगा रहे हैं एक अंक बढ़ गया या कम हो गया। क्या करना चाहिए उनको? क्या आप करते थे, क्या सजेस्ट कीजिए?
अगर आपको किसी एक क्वेश्चन पे गलत हुआ है ना, तो आप उस दिन सोच लीजिए कि आज के बाद इस टॉपिक से क्वेश्चन मेरा गलत नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
भले ही वो आप इक्कीस से पहले, पहले दिन तीस गलती करें, सौ, सौ में से तीस गलतियां होती हैं, तीस में अगर एक दिन में पांच क्वेश्चन पे भी आप काम कर लेते हैं ना, तो अगली बार से वो पांच क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, नहीं होगा।
हम्म। गलत नहीं, ये मतलब काम करना पड़ेगा।
ये नहीं कि हम सेट में सुने मेरा गलत हुआ, अरे अगली बार से ये याद कर लें, ये आएगा नहीं, नहीं, उस क्वेश्चन के डेप्थ में जाकर के थोड़ा सोच लीजिए या किसी टॉप बुक से देख लीजिए कि ये इसके बारे में क्या क्या पूछा है।
हम्म। हम्म।
जैसे खेरा, खेरा के बारे में कई सारा पूछा जाता है, खेरा, सकड़ खेरा, आप खेरा सत्याग्रह, तो कुछ वर्ड टाइप का आपको देखना पड़ेगा, अगर कितना रिलेटेड है आपको देखना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। ये इस, इस वर्ड से कितना रिलेटेड है। हम्म।
जैसे अकबर के बारे में पूछ पूछा जाता है या कोई कांग्रेस अधिवेशन के बारे में पूछ दिया जाए, तो एक बार सारे को देख लीजिए।
आप अभी बताए, जैसे मान लीजिए सेट बनाए, मानव अंग से कोई गलती हो गया, तो क्या आप साइंस आते थे उस अंग को पूरा पढ़ लेते थे या उसको केवल सेट बना लिए तो हो गया? क्या कर?
मानव अंग से अगर कोई क्वेश्चन गलत होता है, जैसे हड्डियों की संख्या गलत हो गई कि खोपड़ी में सर, सर में हड्डी की संख्या कितनी है, उनतीस या अट्ठाईस में कई सारे बच्चों को कंफ्यूजन होता है, तो एक बार उसके डेप्थ में जा लीजिए कि कै-, कौन सा क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है।
हम्म। हम्म।
सिर में बोलेंगे तो कितना हड्डी, खोपड़ी में बोलेगा तो कितना हड्डी, ये सब क्वेश्चन थोड़ा पावर अपार बनाता है कि सिर में कितने हड्डी है और खोपड़ी में कितनी हड्डी है, तो खोपड़ी में उनतीस, सिर में अट्ठाईस, तो ऐसे क्वेश्चन कंफ्यूजन हाँ रिलेट करके पढ़ना पड़ेगा।
हाँ। हम्म। रिलेटेड कर कर याद। फिजिकल कितना दिन किए?
फिजिकल में हम किसी ट्रेनर के पास नहीं गए थे।
Mains आया उसके बाद अपने से दौड़ने।
Mains के बाद हम प्रीलिम्स से दौड़ रहे थे।
हम्म।
जब से मेरा प्रीलिम्स फॉर्म आया था ना, तब से मैंने फिजिकल मतलब इसको डेली रूटीन में डाल लिया था।
हम्म।
चार में एक हमारे मित्र हैं, विवेक कुमार सिंह नाम है, वो मुझे उठाते थे या हम उनको उठाते थे।
हम्म। हम्म।
वो कप, कपाती ठंडी में भी हम लोग रास्ते का कोई बैनर निकाल कर उसको ले जाते थे, उसको बिछा कर अपना पांच राउंड मारने के बाद अपने कपड़े को खो-, मतलब जैकेट उतार उतारते तब राउंड लगाते थे, करते थे।
हम्म। हम्म। ये काम कर।
वही दोनों दोस्त, लेकिन वो थोड़ा Mains में आउट हो गए, हिंदी में वो फेल कर गया क्योंकि इस बार हिंदी काफी टफ पूछा गया था।
हम्म।
कई सारे बच्चे मेरे ख्याल से हिंदी में फेल हुए होंगे।
हम्म, बहुत सारे।
जी।
एक बात बता दें, लगभग मेरे समझ से जितना प्रश्न आया, आप लोग जो कमेंट किए थे सब कुछ इनसे जानने का मैं प्रयास किया, और शायद यूट्यूब के इतिहास में इतना बेहतरीन कोई वीडियो अभी तक नहीं पड़ा होगा किसी भी यूट्यूबर के द्वारा। Self Study करके और इतना बेहतरीन तरीका से जो बताए, साफ सुथरा बताए, आप इनका रूम सब कुछ देखे, जिस तरीका से रहने का जगह है, कितना सिंपल व्यक्ति है, और आप इनके चेहरा का मुस्कान देख सकते हैं। दो बार छटे फिर भी अपने मुस्कान को कायम रखे, तीसरे प्रयास में किए, BPSC Mains तक पहुंचे, अभी इंटरव्यू तक पहुंचेंगे, BPSC, BSSC CGL की भी तैयारी कर रहे हैं। यानी आप जहां भी हैं तैयारी करते रहे। क्या सुझाव होगा जो विद्यार्थी सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, दरोगा की तैयारी कर रहे हैं या बिहार पुलिस एग्जाम, इन लोगों को क्या आप सुझाव करिएगा? समय बहुत कम है।
सीजीएल, सीजीएल वाले जो प्रीलिम्स हैं उस, वो निकालने का मेरा एक एक्सपीरियंस है, लेकिन सीजीएल वालों को कहेंगे कि वो भी प्रीवियस ईयर के पैटर्न पे मैथ बनाइए, रीजनिंग बनाइए और क्वेश्चंस को देखिए, देखिए प्रीवियस ईयर बहुत इंपॉर्टेंट, जब तक आपके दिमाग में प्रीवियस ईयर नहीं रहेगा आप नहीं निकाल सकते हैं।
देखिए प्रीवियस बहुत जबरदस्त। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी thank you.